पिछले तीन दिन से भारतीय जनता पार्टी में एक हड़कंप मचा हुआ है। अरे राहुल गांधी जी ने विदेश की धरती पर बोल दिया। साहब, जब प्रधानमंत्री चीन को क्लीन चिट देते हैं ना, वो देश की धरती पर ही देते हैं, लेकिन पूरा विश्व देखता है उस बात को। जब आप बीबीसी पर रेड डालते हैं ना, तो ऐसा नहीं कि लंदन को मालूम नहीं पड़ता, वो खबर भी पूरे विश्व में जाती है कि आप क्या कर रहे हैं यहां। जब आप जर्नलिस्ट को दबाते हैं, रेड डालते हैं, अरेस्ट करते हैं, लोगों को जहाज से उतारते हैं, वो पूरा विश्व देखता है। वो ऐसा नहीं कि आपने देश की धरती पर कर दिया तो देश की धरती को ही मालूम पड़ा और बाकियों को नहीं मालूम पड़ा। ये सत्रहवीं शताब्दी नहीं है। रही बात राहुल गांधी जी की वक्तव्य की, तो उन्होंने तो बड़ा स्पष्ट वक्तव्य दिया है कि 140 करोड़ की हमारी हिंदुस्तान की जनता सक्षम है इन चुनौतियों का मुकाबला करने में। वो चुनौतियां जो आप लोकतंत्र के सामने ला रहे हैं, हम सक्षम हैं और Congress Party तो कहीं ज्यादा सक्षम है। जब हम अंग्रेजों से लड़ रहे थे ना, तब भी आप विदेशियों का ही साथ दे रहे थे, Congress Party का या आजादी के आंदोलन का साथ नहीं दे रहे थे। भारत छोड़ो आंदोलन का स्मरण मैं आपको करा दूं। रही बात अघोषित आपातकाल की, तो वो तो हम देख ही रहे हैं। आप बार बार 1975 की बात करते हैं ना, तो मैं वो भी आपको याद दिला दूं कि उस वक्त के संघ प्रमुख बाला साहब देवरस ने समर्थन पत्र दिया था प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी को कि हम सरकार की नीतियों के साथ खड़े हैं। एक आध लीडर थे आपके, सुब्रमण्यम स्वामी उनमें से एक थे, जो विदेश जाकर विदेशी कंट्रीज का साथ लेने गए भारत सरकार के खिलाफ। तो इसलिए हमें भाषण मत दीजिए, हम सक्षम हैं आपका मुकाबला करने के लिए। भारत का एक एक नागरिक मुकाबला कर रहा है, करेगा और लोकतंत्र को बचाएगा। रविशंकर प्रसाद जी, रही बात आपकी, आपके अच्छे दिन थे, अब नहीं रहे वो अच्छे दिन। इसका मतलब ये नहीं कि आप इतने काबिल वकील होने के साथ साथ, एक पढ़े लिखे व्यक्ति होने के साथ साथ आप ऐसी बातें करें तो ये शोभा नहीं देता।